नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel R B S C with H S M में। Government of Rajasthan school education department, Rajasthan council of school education department के द्वारा गार्गी एवं प्रोत्साहन पुरस्कार 2019 से 2020 की अंतिम तिथियों में बढ़ोतरी कर दी गई है। इस वीडियो के माध्यम से हम यह जानेंगे कि नई तिथियाँ क्या निर्धारित की गई है एवं हमें किस प्रकार ऑनलाइन आवेदन करना होगा एवं हमें क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी होगी। जैसे हम वेबसाइट पर पहुँचेंगे हमें इस तरह का लिंक दिखाई देगा। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उपलब्ध करा दिया गया है। जैसे हम वेबसाइट पर पहुँचेंगे हमें इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ कुछ लिंक दिखाई देंगे, बालिका शिक्षा प्रोत्साहन। जैसे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, बालिका शिक्षा प्रोत्साहन, गार्गी एवं बालिका प्रोत्साहन। जैसे हम गार्गी पर, गार्गी पुरस्कार पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही हमें इस तरह का जो इंटरफेस है वो दिखाई देगा। या हम विभिन्न प्रकार की जो योजनाएँ जो वर्तमान में संचालित हैं उनके बारे में हम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर बालिका प्रोत्साहन कक्षा ट्वेल्थ के लिए पर जैसे हम आवेदन पर क्लिक करेंगे, आवेदन पर क्लिक करते ही हमें इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे पहले हम जो नई तिथि निर्धारित की गई है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ आवेदन की अंतिम तिथि 7 फरवरी 2020 कर दी गई है। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आवश्यक जो दिशा निर्देश हैं वो भी हम पढ़ लेते हैं। बालिका संबंधित विवरण जहां से उसने अध्ययन किया था एवं वर्तमान में अध्ययन कर रही है। बालिका के बैंक खाते का विवरण, रद्द किए गए चेक अथवा बैंक पासबुक के प्रथम पृष्ठ की सॉफ्ट कॉपी और साइज है सौ के बी, लेस देन सौ के बी यानी सौ के बी से कम होनी चाहिए। ध्यान दें, बैंक खाता बालिका के नाम से ही होना चाहिए। जहां आवश्यक है टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट की सॉफ्ट कॉपी और इसकी भी साइज़ 100 के से कम होनी चाहिए और फॉर्मेट होना चाहिए जेपीजी या पीएनजी फॉर्मेट होना चाहिए। निर्धारित प्रपत्र में साइड मेन्यू में उपलब्ध है। वर्तमान में अध्ययनरत विद्यालय के संस्था प्रधान का प्रमाण पत्र की सॉफ्ट कॉपी और इसकी भी जो साइज़ है वो सौ के बी से कम होनी चाहिए और फॉर्मेट जेपीजी या पीएनजी फॉर्मेट में होना चाहिए। सभी प्रविष्टियाँ करना अनिवार्य है। टेक्स्ट केवल इंग्लिश में भरना है। प्रविष्टि अच्छे से देख कर भरे। फाइनल सबमिट से पूर्व दोबारा से जांच एवं सुनिश्चित करें, क्योंकि आवेदन प्रपत्र सबमिट के पश्चात इसमें बदलाव संभव नहीं हो पाएगा। फाइनल सबमिट बटन पर क्लिक करने के पश्चात ही आवेदन प्रपत्र सेव होगा और एप्लीकेशन नंबर आपके मोबाइल नंबर पर एसएमएस के माध्यम से प्राप्त होगा। एप्लीकेशन नंबर को भविष्य के लिए सुरक्षित रखें। तो ये हमने आवेदन प्रपत्र भरने संबंधी जो दिशा निर्देश है वो देखें। विद्यार्थी को सबसे पहले प्रमाणीकरण करना होगा। इसमें छात्रा का नाम, सत्र 2018 से 2019 में कक्षा ट्वेल्थ के रोल नंबर, मोबाइल नंबर और प्रमाणीकरण पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमें प्रमाणीकरण करने के पश्चात दिए गए मोबाइल पर एसएमएस के माध्यम से ओटीपी प्राप्त होगा। उसको देखकर नीचे दिए गए बॉक्स में प्रविष्ट करें। तो हम <clears throat> इस तरह से आवेदन कर सकेंगे। आवेदन प्रपत्र पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमें इस तरह का जो इंटरफेस है वो दिखाई देगा। आवेदन प्रपत्र प्रिंट करें। तो यहाँ पर गार्गी पुरस्कार जो टेंथ क्लास के लिए है, यहाँ क्लिक कर सकते हैं और जिन्होंने बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार कक्षा ट्वेल्थ के लिए भरा है, वो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ छात्रा का नाम, मोबाइल नंबर, रोल नंबर, यहाँ एप्लीकेशन नंबर जो ओटीपी के माध्यम से मिलेगा, यहाँ भरे और प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पर सबमिट करते ही हमारा जो फॉर्म है वो प्रिंट हो जाएगा। आवेदन प्रपत्र की स्थिति या अपडेट को भी हम जान सकते हैं। तो यहाँ पर अगर गार्गी पुरस्कार है तो यहाँ, अगर बालिका पुरस्कार है तो यहाँ क्लिक करके हम चेक कर सकते हैं। रोल नंबर, Mobile number, application number, roll number और एप्लीकेशन नंबर में से कोई एक भरेंगे और चेक एप्लीकेशन स्टेट पर जैसे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही हमें हमारे जो एप्लीकेशन फॉर्म जो हमने भरा है उसके संबंध में सारी जानकारियाँ प्राप्त हो जाएगी। संस्था प्रदान का जो प्रमाण पत्र है जो अपलोड करना है वो भी हमें एक पीडीएफ फाइल में प्राप्त होगा। तो यहाँ प्रमाणीकरण किया जाता है कि कुमारी पुत्री श्री, यहाँ स्वयं का नाम, विद्यार्थी का नाम, यहाँ पर पिता का नाम और इस विद्यालय की कक्षा में कक्षा का नाम, नियमित विद्यार्थी के रूप में अध्ययनरत है। यह छात्रा बालिका शिक्षा फाउंडेशन द्वारा प्रदत्त गार्गी पुरस्कार अथवा बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार योजना के अंतर्गत पुरस्कार प्राप्त करने की हकदार है। छात्रा का विवरण मेरे द्वारा सत्यापित किया गया है। यहाँ पर संस्था प्रदान के हस्ताक्षर और मोहर चस्पा दी जाएगी। इस तरह से हम इसका प्रमाणीकरण करेंगे। संस्था दिशा निर्देश क्या-क्या जारी किए गए हैं तो इसकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड करके हम पढ़ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ गार्गी जो पुरस्कार है उसके संबंध में दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर द्वारा आयोजित सेकेंडरी प्रवेशिका मॉडल स्कूल परीक्षा 2019 में पिचहत्तर प्रतिशत, कितने परसेंट है, पिचहत्तर प्रतिशत या इससे अधिक अंक प्राप्त करने वाली बालिकाएं गार्गी पुरस्कार के लिए आवेदन कर सकेंगी। पुरस्कार हेतु छात्रा का कक्षा 11 में नियमित अध्ययनरत रहने पर ही पुरस्कार दे होगा। वर्तमान में छात्रा जिस विद्यालय में कक्षा 11 में नियमित अध्ययनरत है उसे उस संस्था प्रधान का नियमित अध्ययन प्रमाण पत्र स्कैन करके अपलोड करना होगा। पुरस्कार राशि बालिकाओं के बैंक खातों में स्थानांतरित की जाएगी। इस हेतु बैंक पासबुक की बैंक पासबुक की फोटो प्रति स्कैन कर अपलोड करनी होगी। आवेदन पत्र में बालिका के स्वयं के बैंक खाते का विवरण देना होगा। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा जारी सूची में यदि बालिका का नाम नहीं है तथा उसके प्राप्तांक पिचहत्तर प्रतिशत या इससे अधिक है तो ऐसी बालिकाएं भी पुरस्कार हेतु आवेदन कर सकेंगी। इस हेतु अंक तालिका स्कैन करके अपलोड करनी होगी। आवेदन पत्र में ब्लॉक अथवा पंचायत समिति का स्पष्ट उल्लेख करना होगा। आवेदन पत्र के संबंध में यदि कोई समस्या हो तो संबंधित मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी कार्यालय से संपर्क करें। पुरस्कार राशि तीन हजार रुपये दे होगी। इस संबंध में विस्तृत जानकारी हेतु इस ईमेल आईडी पर अगर कोई समस्या हो तो संपर्क किया जा सकता है अथवा इस वीडियो के डिस कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स में भी आप कमेंट करके और अपनी समस्या को अवगत करा सकते हैं। अब बात करेंगे हम बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार कक्षा बारह हेतु 2019 से 2020। तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर द्वारा आयोजित सीनियर सेकेंडरी वरिष्ठ उपाध्याय परीक्षा 2019 में पिचहत्तर प्रतिशत या इससे अधिक अंक प्राप्त करने वाली बालिकाएँ बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार के लिए आवेदन कर सकेंगी। पुरस्कार राशि बालिकाओं के बैंक खातों में स्थानांतरित की जाएगी। इस हेतु बैंक पासबुक की फोटो प्रति स्कैन कर अपलोड करनी होगी। आवेदन पत्र में बालिका के स्वयं के बैंक खाते का विवरण देना होगा। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा जारी सूची में यदि बालिका का नाम नहीं है तथा उसके प्राप्तांक पिचहत्तर प्रतिशत या इससे अधिक है तो ऐसी बालिकाएँ भी पुरस्कार हेतु आवेदन कर सकेंगी। इस हेतु अंक तालिका की फोटो प्रति स्कैन कर अपलोड करनी होगी। आवेदन पत्र में ब्लॉक पंचायत समिति का स्पष्ट उल्लेख करना होगा। आवेदन पत्र के संबंध में यदि कोई समस्या हो तो संबंधित मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी कार्यालय में संपर्क करें। पुरस्कार राशि है पाँच हज़ार रुपये दे होंगे। इस संबंध में विस्तृत जानकारी इस ईमेल आईडी से भी हम ले सकते हैं। तो इस तरह से हमने इस पीडीएफ फाइल को क्या योग्यताएँ हैं बालिकाएँ रखनी चाहिए के बारे में हमने देखा। आवेदन हेतु क्या निर्देश दिए गए हैं उनको भी हम अवलोकन कर सकते हैं। तो इस तरह से पीडीएफ फाइल डाउनलोड होगी। अगर कोई समस्या आती है तो हम इस तरह से उसे अवलोकन करेंगे। आवेदन पत्रों को भरने में आ रही समस्याओं के निराकरण हेतु आवश्यक निर्देश। जिन बालिकाओं का स्कूल सर्टिफिकेट शो नहीं हो रहा, फॉर्म भरते समय उसे कोई स्कूल सर्टिफिकेट अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। जिन बालिकाओं की अंक तालिका शो नहीं हो रही है उन्हें फॉर्म भरते समय कोई अंक तालिका अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। जिनका नाम लिस्ट में शो नहीं हो रहा है तो बालिका स्टूडेंट नेम not exits वह वह ऑप्शन सेलेक्ट करें। यह ऑप्शन लिस्ट के अंत में शो होगा। इसके सेलेक्ट करने के बाद उसमें टेक्स्ट बुक ओपन होगा जहां वह बालिका अपना नाम लिख सकती है। जिन बालिकाओं की स्कूल शो नहीं हो रहे उस उस स्कूल को आरटीई पोर्टल पर रजिस्टर रजिस्टर करवाना होगा। रजिस्टर करवाने का कार्य विद्यालय द्वारा करवाया जाना है। बैंक पासबुक अच्छे से स्कैन कर अपलोड करें। बैंक खाता बालिका के नाम से ही होना चाहिए, अन्यथा फॉर्म निरस्त कर दिया जाएगा। जिन बालिकाओं का आवेदन पत्र अकाउंट नो स्कूल आदि गलत भरे हैं, अकाउंट नंबर और स्कूल आदि गलत भरे हैं, भरे जाने के कारण जिनके कारण आवेदन पत्र अप्रूव्ड नहीं हुआ है, तो ऐसी स्थिति में आवेदन की स्थिति अपडेट पर जाकर अपडेट कर सकते हैं।
आवेदन पत्र के अंत में यदि पेंडिंग आ रहा है तो सीबीईओ द्वारा वेरीफाई या जांच कराने के बाद पेंडिंग हटकर उसके स्थान पर अप्रूव्ड या रिजेक्ट हो जाएगा। बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार कक्षा बारह के लिए नियमित अध्ययन प्रमाण पत्रों को अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे जो ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने समय जो समस्याएं हैं उनके निवारण के संदर्भ में। तो आज हमने इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही महत्वपूर्ण जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके संदर्भ में विस्तार पूर्वक चर्चा की। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी सिद्ध हुआ होगा। फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक बने रहे R B C with H S M के साथ। जय हिंद, जय भारत।